गरीबी अशिक्षा और स्वास्त हमारे देश की सबसे बड़ी समस्याएं हैं हमारे देश की बहुत बड़ी आवादी को भरपेट खाना भी नसीब नहीं हो पाता है कमजोर तबके के इन लोगों को बहतर इलाज की सुविधा भी मुहिया नहीं है और ना ही इनके बच्चों को एजुकेशन मिल पाती है समाज के इसी वंची तबके की सेवा करने के लिए डॉक्टर अशोक जैनर ने MJ Charitable Trust की इस्थापना की है डॉक्टर अशोक जैनर ने ये Trust अपने पिता स्वर्गया मेहंदर जैनर की इस मृति में बनाया है स्वर्गया मेहंदर जैनर शिक्षक होने के साथ साथ एक बहुत बड़े समाज सेवी भी थे वे किसी भी गरीव या बेसाहरा व्यक्ति की मदद करने के लिए हमेशा तयार रहते थे डॉक्टर जैनर की माता जी स्वर्गया प्रकाश्वती भी जरूरत मंद लोगों की हमेशा मदद करती रहती थी डॉक्टर अशोग जैनर ने अपने माता पिता के उन्हीं आदर्शों पर चलते हुए गरीव और बेसाहरा लोगों की सेवा करने का संकल्प लिया है MJ Charitable Trust के माध्यम से कई गरीव और जरूरत मंद लोगों की मदद की जा रही है जो बच्चे पैसे की कमी के चलते स्कूल नहीं जा पा रहे थे MJ Charitable Trust के द्वारा ऐसे कई बच्चों की स्कूल की फीज जमा की जा रही है अगर इन बच्चों को ये मदद ना मिल पाती तो इन के लिए शिक्षा हासिल करना लगभग असंभथा और लाखों दूसरे बदनसी बच्चों की तरह ये भी आज कहीं मजदूरी कर रहे होते MJ Charitable Trust के जरिये डॉक्टर शोक जैनर ऐसे ही लगभग 20 गरीब बच्चों की फीज जमा कर रहे हैं और उनका भविश्य समार रहे हैं ये ट्रस्ट इन बच्चों को फीज के अलावा स्कूल की यूनिफॉर्म और किताबे भी मुहिया करा रहा है इन मेंसे कुछ बच्चों के पिता की मौध हो चुकी है तो कुछ बच्चों के पिता ने उनहें और उनकी माँ को बे साहरा छोड़ दिया है ऐसे मुश्किल हालात में इनकी मां को घरों में जाड़ू पोँचा करना पड़ता है और ऐसे में उनके लिए अपने बच्चों को स्कूल भेज पाना लगभगा संभव होता है ऐसे ही तीन बच्चे हैं कमलेश, यशोधा और दीपा इन बच्चों के पिता को शराब पीने की लत्त थी जिसकी वज़ा से उसकी मौथ हो गई और घर का सारा बोज उनकी मां भवानी के कंधों पर आपड़ा भवानी घरों में ज़ाड़ू पूछा का काम करती थी, इस घर की मुसीबतें तब और बढ़ गई जब भवानी अचानक बीमार हो गई डॉक्टर जैनर ने उसका टेस्ट कराया तो पता चला कि उसको टी बी है उसके परिवार पर तो जैसे मुसीबतों का पहाड़ ही तूट पड़ा ऐसे में डॉक्टर जैनर उसकी मदद के लिए सामने आए और उसके इलाज का सारा खर्चा और दवाईयों का भी सारा खर्च उठाया जो चोका बातन का काम कायती है जितना बनता है हमें टीवी की बीमारी थी भाईया ने बहुत हमाई मदद करी है और दवाई भी दी है उनने हम तो अच्छी तरह हो गए है और अच्छी तरह हो गए हम तो हम एक साल ग्यारा महीन हमने दवाई खाई है अब भवानी के तीनों बच्चे कमलेश, यशोधा और दीपा इस्कूल जा रहे हैं ये तीनों साहिवबाद के सरस्वती पब्लिक स्कूल में पढ़ रहे हैं भवानी की बीमारी भी ठीक हो गई है और अब वो फिर से काम पर जाने लगी है ऐसी ही कहानी मीना की भी है मीना का पती भी शराब का आदी है और मीना को घरों में काम करना पड़ता था एक दिन अचानव